सार्यानू सत्षिरियकाल्ट्स स्वागत कर दियां मैं तहोड आपने चैनल मैथविद सुमन प्रेतकौर ते मैं सुमन प्रेतकौर अते आज दे एस वीडियो दे विच असी करांगे शिरीगुरु नान्क देवजी देना रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट एमसी क्यों हान जी पहला वी असी शिरीगुरु नान्क देवजी दे टॉपी का जेड़ा कवर कर चुके हैं पर शिरीगुरु नान्क देवजी देना रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट एमसी क्यों जेड़े की मिननू लग रहे आ सी कि बहुत कट मात्रा दे विच अपा कीते सी क्यों क्योंके पेपर एा जेड़ा जोड़े दो पेपर होन तक होग था एक स्टैनों दा होया वा पेपर एक लिजीबिलिटी टेष्ट ठेके ते का पेपर होर होग जेड़ा की जी ऑ गुरु नान्क देव यूनिवर्सिटी दे विच्ण लेया अगय आवा ते एस देल ही म तो नोई दसना चौनी है कि जड़ा पेपर एया वो बहुत ही ज़ादा डूंगाई दे विचो पुछे आ जा रहे है ता इस करके जिनने वी इंपोर्टन्ट MCQ गुरु नानक देव जी देना रेलेटेड बन सकते या ओ अपने इस वीडियो दे विच डिसकस करांगे ठेके बहुत ही ज़ादा दूंगाई दे विच जाके जिमेदे MCQ एक्जाम दे विच ओन देने लो लेवल तो लेके हाई लेवल तक दे MCQ कवर जाने ओ एज आ रेविजन टेस्ट मन के मेरे नाल वीडियो नो अटेम्ट कर सकते ने ते दूसरी गल में गल लेए कि ए जो टॉपिक हा शिरेगुरु नानक देव जी पेपर ए ते पेपर बी दोहां दे लई ही बहुत इंपोर्टन टॉपिक हा जाने के पंजाबी इलिजि पर सेंट नंबर लाओंगे फेर ही तुसी पेपर वीदेली क्वालिफाई मनने जाओंगे ठीक है इस करके अपपा फिर तो क्लसा स्टाट कीतिया ने तांजो तो अनुपूरी इंडिंग आई दे नाल तो डजड़ा चैप्टरा ओ क्लियर करवाधता जावे क्योंकि बहुत ते ही जादा टाफ लेवल दे अमसी क्यों लाइज आ रहे ने पेपर दे विच ते हो सारे आप लो लेवल तो लगे हाई लेवल तक कवर करांगे जादा देर ना करदे होई आपा शुरू करदे याँ वीडियो नू सिक्तरम दा संस्थापक कौन सी ता तो आनू देखके ही पता लगया होना आउम सी कि उनू के सिक्तरम दे संस्थापक कौन सी ये शरी गुरू नान्क देव जी औफ्ष न नूब्र टी इज रैटा आंसर शरी गुरु नाणक देव जी सिक्तरंदे संस्थापक सी ते इन्नादा जनम 15 अप्रेल 1480 इस्वीनू शरी ननकाना सहिव जानी के राइपोईदी तलवन डीविखे पाकिस्तान देविच होया जिला केडा लगदा सी सेखुपुरा ठीक है नेक्स्ट है जी मिट्टी तुन्द जग चानन होया सात्गुरु नाणक परगटिया एशवद किस ने फरमाए हांजी एशवद फरमाए सी पाई गुर्दास जी ने एशवद पाई गुर्दास जी दिने ओन्नाने केहा सी कि मिट्टी तुन्द जग चाननन होया अग्यानता दा जिड़ा हनेरावा ओहो परे हो गया ते चानन हो गया मतलव ग्यानता दा चानन हो गया à ग्यानता दी जड़ी तौंदशाई हो इसो परे हो गया ते जदों सत्त depictsरु नानक परगती सी 잘नी क्यों नहता जनम हो गया सी पंजाब दिछ पहती अं दोलं दे संस्थापक सी शरेगुरु नानक देव जी Option number A is the right answer Next जी Сिंक्तरम दे मोडी कॉन सन Hasidra है है, शरेगुरु नानक देव जी समकाली मुगल साशों कौन सीगे बावर ओफ्षन नुबर B is the right answer नेक्स्ट एजी शरी गुरु नाणक देव जी दे पिता जी दा नाम केसी हाँजी शरी गुरु नाणक देव जी दे पिता दा नाम सी महता कालू इन्ना दा पूरा नाम सी शरी महता कले आन दास तो इन्ना दी माता दा नाम सी माता त्रिपता देवी जी ओफ्षन नुबर A is the right answer शरी महता कालू तो अनुए थे ओफ्षन लिखी दिखरी या शरी फेरु मल जी जानिके पाई फेरु मल जी ए शरी गुरु अंग देव जी दे पिता जी सान ने ठीके नेक्स्ट एजी शरी गुरु नानक देव जी दियां जात्रामानू की केहा गया है हाँ जी शरी गुरु नानक देव जी दियां जात्रामानू की बोले जान्दा है वेरी इंपोर्टेंट एंड बोहत ही जादा अपा कह सकते हैं कि एक बदियां MC की हुआ है कि शिरीगुरु नानक देवजी दियां उदासियां नू जा जात्रामा नू की के हाजान दाए उदासियां ओफ्षन नूबरी थे C, राइट आंसर है जी तो अडिकूल, ठीके C, ओफ्षन, नेक्स्ट है करतारपुर जानिके पाकिस्तान, केडे दर यादे कंडे ते स्तेत्त है, एक करतारपुर पाकिस्तान दे विच्च, ठीके, ते एस करतारपुर्दी स्थापना शिरीगुरु ना नेक्स्ट है करतारपुर, पाकिस्तान जानिके केडे दरियादे कंडे ते स्तेत्ता रावी थे, ओफ्षन नूर्ड़ दी इस राइट आंसर, रावी अद्धा पंजाब विच्च, अद्धा पाकिस्तान दे विच्च, नेक्स्ट है सही जोड बनाओ, हाँजी एक साइड उ थान दा नाम लिख्या आपां तान उदसी है पहली जड़ी उदसी है ए पूरव दीशा दे विच्च होई सी कदों होई सी 1490 में तों 1518 वी तक उदसी कीती सी पहली उदसी पूरव दीशा दे विच्च गुरुजी ने इस दे विच्च गुरुजी ने शियादपुर, कुरुक शेतर, हर्दुवार, दिल्ली, पानीपत, बनार्स, गोर्खमता, ठीके, ते कामरूप, डाका, जगन, नाथपुरी, आगरा एदनादे स्थानादी जड़ी, जात्रा कीती सी एस उदसी दे विच्च, टे पहली उदसी याजडी, एदनाणी एस दे विच्चो तुसी देख सकते हो, पहली उदसी दिजा अपा गल करिये, ता हर दुवार रईटा आन सरारी आए, ठीके जी, फेर अगे दूसरी उदसी दखन दिशादे वाल किती गई सी, दखन दे वाल ते आंदो, ठेके, ते एस दखन दे वाल जो दोई धूसरी अदासी किती गई है, तै ये 1510-1525 तक किती गई, गुरुजे एकको दासी कवर कारलेंदे सी, फिर अपने करतारपूर दे विच आजांदे सी, ठेके, एस घल्द तो सीती आन रखना उस्तो वाद फिर तो शुरू कर दे सी, ताहुन दखन दिशादे विचे 1510-152525 तक किती गई, गेडे-गेडे स्थान कवर किती सी, बीकानेर, जैसलमेर, अजमेर, उजेन, हैदरावाद, गोलकुंडा, रामेश्वर, शिरिलंका, कोचीन, गुजरात, उदवारेका, सिंद, मुल्तान, तक की राइटांसर होवे गाई थे, ओफ्षन, शिरिलंका, दुजी उदासी, शिरिलंका दे विच किती, ठीके, फिर तेसरी उदासी देख देया, तेसरी उदासी दीजी अपार गल करिये, ताही उत्तर दिशा दे विच होई सी, तेसरी उ 1516 इसवी तो 1518 इसवी तक कवर किती से उदासी गुरुजी ने, इस दे विच कांगडा, चंबा, कश्मीर काटी, कैलाश, परवत, सरोवरचील, मांसरोवरचील, तिबत, लदाक, जम्मू, ते अमरनाथ, शिरिनगर, ते जी उदासी दे विचे स्थान जडे गुरुजी न अमरनाथ, चोथि उदासी गुरुजी ने, पच्छम दिशादिवल किती सी, जेडी की सन 1518 इसवी तो 1522 इसवी तक कवर किती सी, ते जडे विच मक्का मदिन्ना, बगदाद, पाक पटन, इरान, काबूल, पिशावर, ठीके, ए उदासी यां इद्धरो ए स्थानाचे किती सी, ता इथे राइटा आंसर है, चोथि उदासी दा मक्का मदिन्ना, ता उन तुसी देखो, पहले दा ससा, दूसरे दा एडी, ते तेसरे दा आडा, ते एदा एडी, आपा कह सकते हैं, उडा, ठीके, चोथि दा, ते केडी ओफ्शन दे विच्छा उचा करके, आपा टिक क दमागे, ता हाँ जी, बाई मिस्टेक इथे, मैं ओफ्शना नी टाइप करिया, ता जे कर तो अनू एग्जाम दे विच ओण गिया विच ओफ्शना, तो में तो अनू अग्गी, एक-दो इंसी के विच तरह दे है गया, तो अनू पता लग जावेगा, उन तुसी इथे, अपां कोई विच ओफ्शन लगाले निया, कि पहले दा ससा सी, दूजे दा वी ससा सी, तीजे दा वी उडा सी, चोथे दा आडा सी, ठीके, इस गल्दा त्यान रख्यों, नेक्स्ट, गुरु नानक देव जी दियां उदासियां दा मोखो देश की सी, हांजी, गुरु नान कि देव जीनु ग्यान प्रापत होया सी, ना कोई हिंदू, ना कोई मुसल्मान, ठीके, ए ग्यान दी ग्यान दा परचार करंदे लई गुरु जी ने उदासियां कितियां सी, मतलब आपने आतम ग्यान दा परचार करना, ओफ्शन नबल, बी एस धर राइट आंसर है, जाए आलाग आ सकदा तो हननु प्रापत ग्यान दा परचार करना मखु देश सीगा, नेक्स्ट है जी, सिखता रम विच कीर्थन दी प्रथा किसने शुरु कित्ती, हांजी सिखता रम दे विच कीर्थन दी प्रथा शुरु कित्ती सी, किन्नानी कीर्थन दी प्रथा शुरु कित गुरुनांक देवजी नूं ग्यानदी प्राप्ती काली बेई दे स्थानते जानिके काली बेई नदी दे विच्छ होई सी अफ्शन नबर एज रैट आंसर इस नदी दे विच्छ गुरुजी तिन दिन अलोप रहे सी ठीके तिन दिना वाद जदो गुरुजी परगट होई ता उन्नाने ए शावदा अखे ना कोई हिंदू ना कोई मुसल्मान गुरु नानक देव जी दी विचारता राज़ विश्वास रखन वाले आनू की के हाजान्दा है हाँजी जेडे गुरु नानक देव जी दी विचारता राज़ विश्वास राख देया ओन्नानू बोल देया सिख ओप्षिन ए इस राइट आंसर नेक्स्ट एजी सिख तर अम विच गुरु गद्दी दी परंप्रानू केसने शुरू कित्ता हाँजी सिख तर अम देव इच गुरु गद्दी दी परंप्रानू शुरू कित्ता दिखो पहले गुरु शिरी गुरु नानक देव जी सिख तर अम विच गुरु गद्दी दी परंप्रानू शुरू कित्ती सिख तर अम विच गुरु गद्दी दी परंप्रानू अपने जीवन दा आखरी समा करतार पुर्देविच वतीत कित्ता, option D is the right answer, next है जी, मलिक पागो कौन सी, हाँजी मलिक पागो पाईलालो एह दना ते सजन ठाग, इनना वरित उसी बहुच सुनेया हुना, जड़ा मलिक पागो सीगा, एहे अमीर सी, ठीके, option C is the right answer, मलिक पागो मीर सीगा, इनना ने वी गुरुजीनू अपनी का रोटी खाने, खाने, खानली बुलाया सी, ठीका, खाने थे बुलाया सी, ते पाईलालो वी सीगे एक साइड, ते इननने वी अपने कार गुरुजीनू खाना खानली बुलाया सी, ते पाईलालो कौन सीगे, एक Option number D is the right answer. Next is Malik Pago Te Pai Lalo Nal, Guru Nanak Devjidhi Mulaqat कित्थे हुई? तो उन्हों एवी आसकदा कि Malik Pago Te Pai Lalo Nal, Guru Nanak Devjidhi Mulaqat केड़ी उदासी दे समय हुई? ठीके, किसे वी तरंकमा फ्राकी आसकदा? तो उन्हों श्यादपूर दास था, श्यादपूर दे विच में तो उन्हों पहले ही दस्या सी, कि पहले ही उदासी हुई सी? ठीके, तो उफ्शन अब सी थे राइट आंसर है, तो तुसी इस गलते जरूर ते आन देना, ठीके, उदासी याँ दे स्थान लिख लेना कि केड़ी उदासी केड़ी दिशाच कित्थे कित्थे हुई? नेक्स्ट हैं, सज्जन ठाग को, हांजी सज्जन कौन सी? मैं आपी दांसर बोल दता है कि ठाग सी? ओफ्शन अब सी इस राइट आंसर, नेक्स्ट हैंजी सज्जन ठाग दी गुरु नानक देवजी देनाल मुलाकात कित्थे हुई? हांजी सज्जन ठाग जो, ओना दी गुरु नानक देवजी देनाल मुलाकाता जड़ी, ओ कित्थे हुई सी? तलुमबाच हुई सी, केड़ी उदासिच हुई सी, तीसरी उदासिच हुई सी, इस गल्दवी तिया, ओफ्शन सी इस राइट आंसर, नेक्स्ट हैं, गोर्ख मत नामक स्थान दा आधुनिक ना की है, गोर्ख मता नामक स्थान दा आधुनिक नाम है, नानक मता, ओफ्शन दी इस राइट आंसर है, कि नानक मता, गोर्ख मता नामक स्थान दा आधुनिक नाम, ओफ्शन दी इस राइट आंसर, नेक्स्ट है, मानस की जात सवे एक पहचान ए शावद केड़े पुरुख दे हानु, हांजी केड़े महान पुरुख दे शावदा की मानस की जात सबे एके पहचानुवो, तई ए शावदने शिरी गुरु नानक देवजी दे, ठीके, ओफ्षन डी इस राइट आंसर, नेक्स्ट एजी, सब्तों पहला केड़े व्यक्ति नूँ, गुरु नानक देवजी दा चेला बनन दा मान हांसिल होया, तउ नेगेजी पाईलालो, ओफ्षन डी इस राइट आंसर, नेक्स्ट एजी, गुर्दवारा नामक संस्थादी स्थापना किस ने कित्ती सी, आँजी गुर्दवारा नामक संस्थादी स्थापना शिरी गुरु नानक देवजी ने कित्ती सी, ओफ्षन डी इस राइट आंसर, नेक्स्ट ए, ना कोई हिंदू, ना कोई मुसल्मान, ए बाग केड़े तर्मनाल सबन्दित है। औजी ना कोई हिंदू ना कोई मुसल्मान के शिरीगुरु नानक देवजी नुं ग्यान प्रापत हो यासी ते शिरीगुरु नानक देवजी केड़े तर्मनाल सबन्दिता है शिक तरम। Option number B is the right answer. Next is, गुरुनान्क देवजी अनुसार मनुखी जीवन दांतिम उदेश की होना चाहिदा है? गुरुनान्क देवजी दे अनुसार मनुखी जीवन दांतिम उदेश होना चाहिदा साच खांड़ दी प्रापती. Option number C is the right answer. Next is, सिख्थरम बिच पाई दा खिताब सब्तों पहला किस नुद प्रापत होया? Next is, एक नूरते सव जग उपजेया. कौन पल एकौन मन्दे एश आव्द केडे साहिव देहन? हाँजी केडे गुरु सह बांदे ए शाब्दने एक नूरतेसा बजा गोप जेया कौन पले कौन मंदे ए शाब्दने जी पागत कबीर जी दे ओफ्शन नमबर बी इस राइट आंसर ठीके जी नेक्स्ट है सच्चा सौधा दी कटनातों कीपाव है हाँजी सच्चे सौधे दी जड़ी कटनामा इस तो कीपावत वानुपताये शिरी गुरु नानक देव जीनू उन्नादे पिता जीने बीरुपई देसी के जाके कोई पार करकेया थीके ता उन्नाने की किता सी पुख्य सादूंगानू पोजन सकाके एक तरना लंगर्दी प्रत्था वाज़े जिडियों शुरु करदेती सी थीके ता पुखे सादूंगानू पोजन करवोना सच्चा सौधा दी कटना सी की Option B is the right answer उन्नाने पिता ने गुरुजी नुँ बी रुपए देखे सच्चे सवधा करनली पे जासी उन्नाने क्यासी कोई सवधा करके या कोई बपारद कम करके या ता उन्नाने पुख्य सादू आनू पोजन करवाया सी ठीके next है सो क्यों मन्दा आखिये जित जम्मेर जान हांजी उन्ना औरता नू क्यों मन्दा आखिये जिन्नाने बड़े बड़े राजिया महराजियानू जनम दित्ता ए शावध केडे गुरु सह बांदे सान ता option नमबर ए थे राइट आंसर है कि गुरु नानिक देवजी ततो नू एवी आसकता MCQ कि सब्तों पहला इस्तरियां दी सुमाज देवी चुपू मीकानू किन्ना ने समझेया सी फिर वी तो अड़ा राइट आंसर श्री गुरु नानिक देवजी होवेगा next है जी किरत करन ते वांड श्कन दा सिदात सब्तों पहला किसने दित्ता सी करम ही बंड़ेदा जेटा में ंतरम हुंदा किरत करन ते वांड श्कन ए है श्री गुरु नानिक देवजी ने सिदा आध दत्ता सी option A is the right answer किरत करना मतलव कम करना अथे वंड के शकना ठीके गुरु नानक देव जी ने राबबदी प्राप्ती लाई केड़ा मारग उचित दस्यासी हाँजी गुरु नानक देव जी ने राबबदी प्राप्ती दे लाई नाम जपना मारग जड़ा 1080 option D is the right answer नाम दा मारग ठीक नाम जपना next है मुगल बाजशा बाबर ने केड़े हमले दोराण गुरु नानक देवजी नू कैद किता सी अफशन नबर C is the right answer 30 हमला नेक्स्ट आजी गुरु नानक देवजी नू केड़े स्थानते कैद करके रख्या गया आजी गुरु नानक देवजी नू केड़े स्थानते कैद करके रख्या गया सीगा शेद पुरच अफशन नबर A is the right answer पहली उदासी दे समेट ठीके अफशन A is the right answer नेक्स्ट आजी गुरु नानक देवजी ने अपनी केड़ी रचना विच बावर्दे हमलेयांदा जिकर किता है आजी शिरी गुरु नानक देवजी दी रचनाई बावर्बानी जिस दे विच शिरी गुरु नानक देवजी ने बावर्दे हमलेयांदा जिकर किता option C is the right answer next is option number A is the right answer वैसे आनिम्पोर्टेंट एम सी कियो है पर जकर किसे examiner ने बहुत ही ज़्यादा tough level दे विच पेपर ले जाना हुवे था है फेरा सकदा next time सही जोड बनाओ ता एक तरम दा नाम लिखिया एको नदे अन्तिम उदेश लिखिया जी में हिंद तरम हिंद तरम दे विच जड़ा अन्तिम उदेश किया मुक्ती same इसे तरा जैन तरम दी गल करिये आपा जैन तरम दे विच जड़ा अन्तिम उदेश ओ हैगा परम ग्यान जाने के ऍव लेया ठीके के फिर सिख तरम सिख तरम तरम्द विस्ट जो आपका गल करे शिख तरम दी सिख तरम्द अठीड़या उधेशा ओ है सच wand ठीके तरम झाहिए निरवान पान देखोई दिविची हुन केड़ी ओफ्षन बनimes रहया पहले दा उड़ा पह इतिहास वीच केड़ी संस्था सिक्तरम्दा मौख़दार बनी एकता गुर्दवार, दूसरा संगत परथा, तीसरा पंगत परथा, ती चौता गुर्गद्धी मतलव कि प्रोक सारे ही या जेड़े एह सिक्तरम्दा मौख़दार बनी सी तौफ्षन नमबरिते दी राइटां आंसरोवेगा की सारे ही। बावर्दा वर्णर उन्णाने अपनी बावर्बाणी रचना देविच कितावा। ठीके, ओफ्शन नमबर इथे, B राइट आंसर है, बावर। नेक्स्ट एजी, सिख इतिहास देविच, सब्तों पहला गुर्दवारा कित्थे स्थापित कितागया। आजी, सिख इतिहास देविच, सब्तों पहला गुर्दवारा जिड़ा सी, ओख इतिही स्थापित कितागया। नेक्स्ट हैं, केडा गुरु नान्क देवजीदा सामकाली साशक नहीं सी, हाजिना दे विचों शिकंदर लोधी, इबराहिम लोधी, ते बाबर, ए शिरी गुरु नान्क देवजीदे सामकालीं सी, पर अकवर शिरी गुरु अमर्दास जीदा सामकालीं सी, नाके शिरी गु गुरु नान्क देव जीदे समें गैर मुसलिम वपारी वर्ग विच पेडा तरम परचलेट सी। गुरु नान्क देव जी ने केडे सुबेदार दे मोद्धी खाने विच कम किता। केडे उदासी दोरान सब्तों वाद समाल समामा जेडा लगाया सी। गुरु नान्क देव जी ने मैं उदासी यादा समाता अनों पहले नहीं दास चोकी याँ कि केडे उदासी गुरु नान्क देव जी ने कदो तो कदो किती। ता दस्वन कमेंट बॉक्स जी विच पहली उदासी गुरु नान्क देव जी ने चोदासो स्तानमे तों पंदरासो आठी स्वी तक जेडी कीती सी। चोदासो स्तानमे तों पंदरासो आठी दोसरी उदासी गुरु नान्क देव जी ने पंदरासो दासों पंदरासो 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 तक कीती। उस्तो वाद अंतिम समय देविचो अपना करता आरपुर आ गई सी ठीके ताहुन केड़ी उदासी दुराण गुरुजी ने बाद समाल लगाया सब्तों बाद समाल लगाया जी दूजी उदासी देविचे लिखो कि केड़ी उदासी दुरान गुरु नान की देव जी ने कट समल गाया मेरे माइंड देवीचे चल पया तो जदो माइंड देवीचे कोश्य हो राया जान्दा उदो इद्धर ओफ्शन ती नित्या अन्दा इस करके कई वार हो जान्दा कि अगे पिछे गल्त बोल देननीया पर इदा मतलवे नहीं हुंदा कि उदा आंसर गल्त हो जान्दा वा ठीके बहुत सारे स्टूडेंट्स फिर कमेंट कर देने कि मेंडम इदा ता आंसर ए और आसी तुसे टिक किसे होरते लगा रहे हूं ता ओफ्शन ए थे राइटा आंसर है इप्टिल पहले उदासी नेक् दी रचना किती सी गुरु अंग देवजी ने ओफ्शन ब इस है राइट आंसर नेक्स्टन कोई देवजी निया उदासीया वा जातिया उस्टे आते पाई मर्दानाँच जी उप्रोक दौ Ma A B ये भी, दो में ही, गुरु जी दे, नाल सी गे, जोदों दासियों ने कित्या सी गिया, नेक्स्ट है, पाई मर्दानना जी, केडा साज बजोंदे सान, हाँ जी, पाई मर्दानना जी, रबाब साज आजेडा, बजोंदे सी रवाव, रवाव तो नो इवी आसगदा की आफगा निस्तान नाना एंज सेदे लगें स your eyes above N旋 नेक्स्टु है गुरूनानक देवजीनु एक सुधार्ग मन्नन वाले इतियासकर नाम द्सों इननाने गुरूनानक देवजीनु एक शुधार्ग मन्नन वाले हैếu uy आणिक इननानी ब्हुत ज्यादा सुधार्ग comprati अधर्मेश सदी दे पिषले अध विच्छ हो या जिकर वैसी चाद मी सथी आजन्धा, पंदर मी सथी आजन्दा, शोल मी तीर मी आजन्दा ना ओंधा पिशलेयाद तुसी देखो 1401 के पंदरांसो तक बन दिया, पंदरमी सथी, सेम इसे तरह, 1501 के शोलांसो तक बन दिया, केडी सथी बनूंगी, सोल मी सदी ठीक है इस गल्दा ते आन रखना ताहुन गुरु नानक दिवजीदा जनम पंदर मी सदी दे पिशले याद दे विच्छ हुया नेक्स्ट है बालक नानक नू जुनेव पॉंदी रसम पूरी करन ले केड़ा पंडित बुलाया ग्या सी बहुत इंपोर्टेंट MCQ है हांजी बालक नानक नू जुनेव पॉंदी रसम दे ले पंडित हर्यत याल जी आये सी ओफ्शन नुबर बी इस राइट आंसर नेक्स्ट है जी गुरु नानक देवजी दा सामकाली कौन नहीं सी हांजी गुरु नानक देवजी दे सामकाली जी चेतनिया महाप्रवू, संत कभीर, बलबाचारिया ते महातमा बहुत शेरी गुरु नानक देवजी दे सामकाली नहीं सी ओव्शन D is राइट आंसर नेक्स्ट है उलम कौन सी हांजी उल्मा, उल्मा कौन सिगा इस्लाम तरम दा एकतार्मिक नित्ता सी, ओफ्शन नुबर C is the right answer, नेक्स्ट है, गुरुनानक देवजी ने अपनी केडी रचना विच एश्वर्दी महमादा जिकर किता, श्री गुरुनानक देवजी ने जब जी सहिव देविच, ओफ्शन नुबर B is the right answer, नेक्स्ट है, नदर्शाव्द दा सब्दिक अर्थ की है, नदर्शाव्द दा जड़ा शाव्दिक अर्था इस दा मतलवा रबदी किर्पा, ओफ्शन नुबर B is the right answer, नेक्स्ट है, होकम शाव्द दा शाव्दिक अर्थ की है, हाँजी होकम, होकम शाव्द दा शाव्दिक अर्था रबदा आदेश, ओफ्शन नुबर A is the right answer, नेक्स्ट है, मक्का अते मदिना दी जात्रा, गुरुनानक देवजी ने केडी उदासी दे दुरान किती, हाँजी आप उदासीयां वारी गल कार चुकियां, मैं तो उन उदास भी चुकियां कि मक्का मदिना दी जात्रा, गुरुनानक देवजी ने चौत्ती उदासी देवजी कीती, इस तरह दें MCQ ना आजान, इस करके मैं दुवारा तौनोई topic कवर करवाया, गुरुनानक देवजी, ठीके, क्योंकि पहली topic देवजी आप उदासीयां दी गल था किती है, पर स्थाना दी गल नहीं किती सी, पर स्थान ही पुच्छे जा रही है, इस करके मैं ही topic दुवारा गुरुन लेगी है, फिर विजी विचों कोजिक MCQ, मिसिंग सी उस दे विचों, मिन्नु लाग रहे हैं सी कि मैं बहुत कट करवाया, जो किश अफिशन्ट नहीं गे तो अड़े परेते भी दोमा तों, ठीक है, नेक्स्ट है, रवाव की है, हाँजी रवाव की है, रवाव एक संगीत साजा, ओफ्शन अबर D is the right answer, नेक्स्ट है, अंजन में निरंजन रहियो दा सिंदा आत कैसने दता, हाँजी अंजन में निरंजन रहियो दा सिंदा आत है, गुरु नानक देव जी ने दता, ओफ्शन D is the right answer, नेक्स्ट है जी, गुरु नानक देव जी ने दौलत खालो दीदी नौकरी कित्थे कित्थी सी, अंजी गुरु नानक देव जी ने दौलत खालो दीदी नौकरी कित्थी सी, कित्थे कित्थी सी, सुल्तानपुर, ओफ्शन नबर D is the right answer, सुल्टान पुर देविच्छ शरी गुरु नानक देव जी ने दौलत खालो दीदी नौकरी के तीसी ठीक है नेक्स्ट है जी एकुंकार सत नाम करता पुरुक निरपोन निरवेर अकाल मूरत अयोनी सेवन गुर परशाच चप ये शाब्द केडे गुरु से बांदे हन तै शाब्द ने जी गुरु नानक देव जी दे ओफ्शन ए जा राइट आंसर नेक्स्ट है जी इन्ना शाब्दन वसी मूल मंतर बोल देए न पता न तो नुए वी सरा तो नुए आ सागधा कि मूल मंतर इन्ना दे विच्चों केड़ केशनों बोल ले आ गया है फिर वी तुसीते आन रखना गुरु नानक देव जी ने इश्वरस वंधी विचारावेच केड़ा ताथ जेड़, आटुकमा मतलम के गुरु नानक देव जी दा केड़ एन्ना दे विच्चों ताथ नहींगा तो देखिए रभ निरंकार सरव्यापी ते शर्वशक्तिमाना बिलकुल गुरु नानक देव जी ने मुल मातर दे विच्वि एही दस्यावा की जेडा रभ वो किया किया सरव्य आपका सरवशक्ति माना ते निरंकारा अपपड़िया निरपो निरवेर अकाल मुर्त योनी सहबन कुर प्रशाज आप ए सारा सानु जपजी सहब देविच मिलदावा देखनों ता ओफ्शन ए आजडी ये ठीका उनने आ टुकमा पुच्छे मतलव गल्त पुच उसने ही स्रिस्टी दी रचना किती है मतलव उसने ही सारी स्रिस्टी नू बनायावा ठीके तैवी गुरु नानक देवजी दा ही सिंदा आता पर रब नाशवान है उननने कदे भी रब दी निंदया नी किती गुरु जी ने तो ओफ्शन डी ए थे राइट आंसर है कि ए शा नम किते होया सी राय पो इधितल बंडी जो की आजकल जिसमुन न्काना सहिव दिनाम नाल जाने आजांगा अशन इथे सी रइट आंसर है कि नंकाना सही नंकाना सहीव पाकिस्तान दे विच्च्छोग गुरु नानक देव जी दा जनम स्थां तांदा योग का नामा नेक्स्ट एजी गुरुनानक देवजी दे पिता जी की कम कर देशन जी वहत ज्यादा इंपोर्टेंट M.C. के हुआ है गुरुनानक देवजी दे पिता जी एक पटवारी सी option number C is the right answer नेक्स्ट एजी गोर्ख मता केडे परदेश विच्च स्तित है जानिके केडे राज विच्च स्तित था परदेश नों आपा राज बोल दिनने है ठीके गोर्ख मता केडे परदेश दे विच्च पेंदावा यह उत्तर परदेश च पेंदा option C is the right answer नेक्स्ट एजी गुरुनानक देवजी दा रभाबी सी option C is the right answer next एजी जानिके केडे गुरुनानक देवजी दे रभाबी कौन सी? option C is the right answer next एजी गुरुनानक देवजी दे सामकाली नूर साही कौन सी? हाजी नूर साही जेडे की गुरुनानक देवजी दे सामकाली न सी? यह कौन सीगे? एक जाद्दूगर्नी सी? कामरूट दी जाद्दूगर्नी option C is the right answer next एजी सल्खी जोड बनाओ एक साइड अधियापक दा नाम लिखिया दूसरी साइड सिख्क्या लिखिया ठीके पंडित गोपाल एह सीगे पंडित गोपाल घनेतते हिंदी दे आपका ठीके? ते मौल्वी कुत्तब दीन एहे फारसी थे आर्बी ठिक आर्बी ते पंडित बिरजनाथ एकी देए अपकसी संस्क्रत थे ता उफ्षन ओडा ही थे राइसरी ओडा निंगा ओफ्षन ओडा निंगा ओफ्षन इते राइटा आंसर बनेगा जी पहले दा पहले दा आडा ठीक ह बाई मिस टेके option भी गलत होगी type ता पहले दा जो तो डेको ले बनेंगा आड़ा दोसरे दा उड़ा टेके option B बन रही है तेसरे दा एड़ी ता जे देख लो केसे होर option दे विच ता नहींगा फिर option B ही सी मेरे कुल next है जी गुरुनानिक देव जी दे जनम समें मुसलिम समाज किनिया स्रैनिया विच वंडिया होया सी हांजी जुदो गुरुनानिक देव जी दा जनम होया ता उनना दे जनम समें मुसलिम समाज दिया जिनिया स्रैनिया सी गिया उसे या तिन केडिया केडियां से तुसी comment box दे विच लिखोंगे नेक्स्ट है जनेव दी रसम समाज विच कौदो निवाई जान्दी है हाज जनेव दी रसम समाज दी विच बचपन समे निवाई जान्दी है option D is the right answer next है जनेव की है हाज जनेव एक सूती तागा है option A is the right answer ख्याए यांची पंजा साहीव अंजा साहीव किस स्थान दाना रख्या यासी हसन अबदाल दा ओशिन से जराइट आंसे तो नपुच्छा जा सेगता कि पंजा साहीव हसन अबदाल नेक्स्ट है अंजन में निरंजन तों की इपाव है अंजन में निरंजन आपा पिछे कारके गया अंजन में निरंजन एहे आपा पिछे हम से क्यों किता कि अंजन में निरंजन दा सिंदा अधे किना ने दता गुरु नानक देव जी नूँ गुरु नानक देव जी ने दता स ताहाँ ब treadmill कि नाम नाल जाने आ जान्दासीए अगरु नांक देवजीदे समय जो पंजाव सीगा ओकेडि नाम जाने आ जान्दासीए ताहाँ लहूर लोहार नामा तो हनो पता लोहार प्राद्धा नामा जेड़ा ओहो किन्ना ने दित्ता सिगा लोहार प्राद्धा नाम महाराजारं जी सिंग जी दे समे पांच नामा जेड़ा रुमाईनती महापार्त देविचे दित्ता लिया तेके ता इन्ना विच्छो कोई भी नहीं गा क इतना विच्व कोई भी नहीं श्रेगुरु नान का देवजी दे समय जेडे नामनाल पंजावनों जाने आ जानता है क्योंकि उस समय पंजावधा नाम हो सग्दा संपत सिद्धु होएं क्योंकि संपत सिद्धु ही सात नदियां बैंदियां सी ना था पंजावधी कोई आपो टामिया ठीक है कुछ अंसर में तो नोगी भी सिया ओफ्शन ते डिपेंड कर देने तो ओफ्शन दी थे राइट आंसर है पांच नांद नेक्स्ट है जी अपगल कर देया गुरु नानक देव जी ने जनम समय पंजाब वेचे प्रमोकत तरम केडा सी हांजी जदों केडी रचना वीच इस्तरी नू सिनमान देन दा जिकर कीता हैं जी गुरु नानक देव जी ने अपनी ona ओ तेडी रचनामा जेसदों इस्तरी नू सिनमान देन दा जिकर कीता ओ आसाधी वपार ऑफ्शन C is right आंसर नेक्स्ट है जी नेवुदी रसंद जी कर गुरु नानक देव जी ने आसांधी बार विच जी किता option C is the right answer next है जब जी साहिव जिस देविच राब दी महमा किती गई जब जी साहिव दी रचना गुरु नानक देव जी ने कित्थे कित्थी सी करतारपुर option A is the right answer next है गुरु नानक देव जी देव जी तेव जी ने शावद धर्ज हान very very important आँजि शिरी गुरु गुरु नानक देव जी जी आपा गल करिये ता इननादे किन्ने शावद जी डेव दर्ज हा 904 ठीके option B is the right answer नाल ही नोट कर लिया करो another one道 करें कोशिश करे याख्यों श्रीति ओ 그래도 करें सर्फ इस तो इलावा धोर केडिया रचनावानी श्री गुरु नानक देव जी ने आसा दी भारतों विना ने एक इंपोर्टेंट है कि जबजी साहिव केड़े राग विच लिखी गईया जबजी साहिव देविच कोई भी राग नीगा कि निया पोडिया ने अठतिया किने स्लोका दोव ते आसा दी वार देविच कि निया पोडिया ने चौवी ए बानी केड़े वेले पड़े जान दिया अमरित वेले फिर इस तो इलावस जिद्धु कोष्ट एक्योंकार बाराम गुरु नानक देवजी ने जड़ी पारामा लिखिया तो खारी राग देविच लिखिया ठीके फिर गुरु नानक देवजी दी बानिया पट्टी ए बानिया जड़ी अखरानाल सबंदी ता ठीके इनना जरूर त्यान रखना ते गुरु नानक देवजी ने जड़ी आप राइट आन्सर, नेक्स्ट है, गुरु नानक देवजी पगति लहर नाल जुडनतो पहला, केडे मत विश्वासरा उख देशान, केडे मत देविच विश्वासरा उख देश्यके, कोई नहीं। Option D is the right answer, कि इनना विच्छों कोई नहीं, गुरु जी शुरू तो ही रब दे विच्छ विश्वासरा खदे सी, जानी कि नाम जप्पन दे विच्छ विश्वासरा खदे सी, नेक्स्ट है, गुरु नानक देवजी दा स्रीलंका दा समकालीं साश कोंची? ethnच भू नानक देवजी सिरिलंका दे विच्छ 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 विच विए सी अपने उधासी दे दो रानीं, जेकर वीडियो चंगी लगी वेता प्लीज वीडियो नू लाइक कते शेर जरूर कर देना तानवाची थैंक्स फोर वाचिंग